अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आज मैं आपसे greenchickenrecipe शेयर करूंगी और बहुत ही चटपटा और एकदम जायकेदार greenchicken बनकर तैयार होता है। इसे बनाना बहुत ही आसान है, चलो फिर इसे बनाते हैं। सबसे पहले हम greenchicken बनाने के लिए उसके लिए मसाला तैयार करेंगे। दो मीडियम साइज़ के प्याज को इस तरीके से मोटी-मोटी काट कर लेंगे। पुदीना लेंगे एक मुट्ठी, धनिया लेंगे एक मुट्ठी, छः से सात हरी मिर्ची लेंगे। मिर्ची आप अपने टेस्ट के हिसाब से लें। और आधा नींबू लेंगे और काजू लेंगे सात से आठ और दही लेंगे सौ ग्राम। इसका भी पेस्ट बना लेंगे। सबसे पहले हम मसाला पीस लेंगे। सारे मसाले हम अच्छे से पीसेंगे बारीक और इसमें आधा नींबू निचड़ेंगे। नींबू इसलिए निचड़ेंगे कि ग्रीन कलर इसका बरकरार रहे, इसका कलर चेंज ना हो, नहीं तो मसाला पीसने के बाद थोड़ा सा कलर चेंज हो जाता है इसका। नींबू निचड़ने से इसका ग्रीन कलर एकदम परफेक्ट रहेगा। इसमें निचड़ लेंगे आधा नींबू। अब इसे हमें पीस लेंगे बारीक। आप देख सकते हो इसे मैंने बारीक पीस लिया और इसका कलर भी एकदम अच्छा आया है, बिल्कुल भी इसका कलर चेंज नहीं हुआ है। इसी तरीके के पेस्ट बनाएंगे एकदम बारीक। और काजू को और दही को भी पीस कर एकदम बारीक पेस्ट बना लेंगे। इसे भी मैंने पीस ली हूँ। अब हम chicken मैरिनेट करके रखेंगे। ये आधा किलो chicken है, इसे मैंने अच्छे से वॉश करके ली। पानी बिल्कुल भी नहीं रखेंगे इसमें। इसमें सूखे मसाले ऐड करेंगे। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड करें। धनिया पाउडर डालेंगे एक चम्मच भरकर। ब्लैक पेपर पाउडर डालेंगे एक चम्मच और चाट मसाला डालेंगे एक चम्मच। इसे भी मिक्स कर लेंगे इसमें। जो हमने ग्रीन मसाला पीसा हुआ था उसे भी इसमें ऐड कर देंगे। chicken को अच्छे से मिक्स करके हम एक घंटे के लिए मैरिनेट होने रख देंगे। इसे हम हाथों से अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे। chicken को मैंने अच्छे तरीके से सारे मसाले लगा के रख दी, इसे हम एक घंटे के लिए रख देंगे। और हमारा chicken अच्छे से मैरिनेट हो चुका है। greenchicken बनाने के लिए दो चम्मच तेल लेंगे, उसे गर्म होने देंगे। उसमें डालेंगे दो हरी इलायची और दो दालचीनी के टुकड़े। इसे अच्छे से तड़कने देंगे तेल में। तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। इसमें डालेंगे एक चम्मच भर के अदरक लहसुन का पेस्ट। अदरक लहसुन का पेस्ट भी हम अच्छे से भूनेंगे इसकी कच्ची स्मेल जाने तक। अदरक लहसुन अच्छे से भून चुका है। हमने जो मैरिनेट किया हुआ chicken था उसमें ऐड कर देंगे।
इसे हम हाई फ्लेम पे ही दस मिनट तक पकने देंगे। इसे तेल में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसी तरीके से हम इसे दस मिनट तक पकने देंगे। chicken का कलर थोड़ा सा चेंज हो चुका है और ये मसाले भी थोड़े ड्राई हो चुके हैं। इसे अच्छे से हम भून लेंगे। ऐसे दस मिनट तक ढककर पकने देंगे। और ये दस मिनट हो चुके हैं। आप देख सकते हो chicken अच्छे से तेल छूट चुका है सारा मसाले में से और chicken भी अच्छे से पक चुका है। आप चाहो तो इसमें ग्रीन कलर भी ऐड कर सकते हो। मैंने इसमें ग्रीन कलर ऐड नहीं की हूँ। अब इसमें हमने जो काजू और दही का पेस्ट बनाए थे वो भी ऐड कर देंगे। इसे अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे सारे मसालों में। ऐसे ढककर दस मिनट रख कर रख देंगे सीलो गैस पे पकने के लिए। ये दस मिनट तक हमारा मसाला अच्छे से पक चुका है। इसमें एक चम्मच डालेंगे गरम मसाला पाउडर। इसे भी मिक्स कर लेंगे। अब इसमें आधा गिलास पानी ऐड करेंगे। आप अपने हिसाब से इसमें कम ज़्यादा पानी ऐड कर सकते हो। सारे मसाले अच्छे से मिक्स करके हम इसे ढक कर रखेंगे दस मिनट और पकने के लिए। इसका तेल सेपरेट होने तक इसे हम पकाएंगे। अब इसे हम ढककर दस मिनट पकने देंगे। अब इसमें डालेंगे कसूरी मेथी एक चम्मच भर के। इसे इस तरीके से हाथों से मसल कर इसमें ऐड करेंगे। ऐसे भी मिक्स कर लेंगे।
इसे पाँच मिनट अब थोड़ी देर के लिए हम पकने देंगे सीलो गैस पे तेल सेपरेट होने तक और हमारा ये greenchicken फिर बनकर तैयार हो जाएगा। और बहुत ही इजी और सिंपल तरीके से हम greenchicken आसानी से घर पर बना सकते हो और बहुत ही टेस्ट इसका लाजवाब है। और ये हमारा greenchicken बनकर तैयार हो चुका है। आपको greenchicken की ग्रेवी ज़्यादा ग्रीन चाहिए तो इसमें आप थोड़ा सा कलर भी ऐड कर सकते हो। मैंने इसमें बिल्कुल भी ग्रीन कलर नहीं ऐड की हो और ये बहुत ही टेस्टी लाजवाब greenchicken हमारा बनकर तैयार हो चुका है। इस तरीके की मेरी और भी वीडियो देखने के लिए ऊपर आई बटन पे क्लिक करें। अब इसे हम सर्व करेंगे। आप इसे नान, पराठा, रोटी, चावल के साथ खा सकते हो। बहुत ही टेस्टी greenchicken बनकर तैयार हो चुका है। आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़, फिर मिलेंगे एक नई recipe के साथ।